Peak, P E A K, peak. Peak में ई ए है और इसका उच्चारण ई होगा, पीक। उसी तरीके से reach, R E A C H, reach. तो यहाँ पर भी ई ए है और इसका उच्चारण क्या होगा? ई होगा, बड़ी ई होगा। तो रीच, ये जो बड़ी की मात्रा है ये ई ए के लिए है।
आज की क्लास में हम जानेंगे कि जब दो वॉवल्स एक साथ किसी शब्द में आते हैं तब उनका उच्चारण कैसे होता है। वीडियो का एक भी पॉइंट मिस मत करना, क्योंकि इन vowel pairs का उच्चारण जाने बिना तो आप अंग्रेजी बोलने का सोच भी नहीं सकते। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करके जरूर जाना, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हो तो सब्सक्राइब भी कर लेना। तो चलिए आज की क्लास शुरू करते हैं।
तो पहला रूल ये कहता है कि जब किसी शब्द में ए आई के बाद आर आए तो वहाँ पर ए आई का उच्चारण ए अ होगा। जैसे chair, C H A I R, chair. Chair में ए आई आ रहा है, आ रहा है ना, और उसके बाद आर आ रहा है, तो यहाँ पर ए आई का उच्चारण ए अ होगा। चेयर हो रहा है ना, चे अर, चेयर। तो यहाँ पर ए आई का उच्चारण ए अ है। उसी तरीके से air, A I R, air. Air में भी ए आई है और उसके बाद आर आ रहा है, तो यहाँ पर भी ए आई का उच्चारण ए अ होगा, एयर। या जैसे pair, P A I R, pair. Pair में भी ए आई है और उसके बाद आर है, तो ए आई का उच्चारण यहाँ पर भी ए अ है, पेयर। उसी तरीके से fair, F A I R, fair. या जैसे repair, R E P A I R, repair. Clear है? दूसरा रूल ये कहता है कि जब दो कॉन्सोनेंट्स के बीच में ए आई आए तो वहाँ पर ए आई का उच्चारण ए होता है। जैसे jail, J A I L, jail. अब जेल में जे क्या है? कॉन्सोनेंट है, यानी कि व्यंजन है, और एल क्या है? ये भी एक कॉन्सोनेंट है, यानी कि ये भी एक व्यंजन है। तो यहाँ पर ए आई का उच्चारण ए होगा, जेल हो रहा है ना। उसी तरीके से main, M A I N, main. Main में भी एम एक कॉन्सोनेंट है, यानी कि व्यंजन है, और एन भी एक कॉन्सोनेंट है, तो इसलिए यहाँ पर भी ए आई का उच्चारण ए होगा, main, M A I N, main. उसी तरीके से mail, M A I L, mail में भी एम एक कॉन्सोनेंट है, एल भी एक कॉन्सोनेंट है, और ए आई का उच्चारण इसलिए यहाँ पर ए होगा, मेल।
उसी तरीके से gain, G A I N, gain. Gain में भी जी एक कॉन्सोनेंट है, एन एक कॉन्सोनेंट है और ए आई का उच्चारण इसलिए यहाँ पर ए होगा, गेन। क्लियर है ये चीज़? देखते हैं ए यू का उच्चारण नियम। तो जब किसी शब्द में ए यू दिया हो तो वहाँ पर उसका उच्चारण अ होता है, जैसे launch, L A U N C H, launch में ए यू आ रहा है और इसका उच्चारण अ हो रहा है, लॉन्च हो रहा है ना। उसी तरीके से pause, P A U S E, pause, pause में भी ए यू आ रहा है और इसका उच्चारण अ हो रहा है, पॉज। या जैसे sauce, S A U C E, sauce, sauce में भी ए यू है और इसका उच्चारण अ है, sauce. Cause, C A U S E, cause. देखते हैं ए डब्ल्यू का उच्चारण नियम। तो जब किसी शब्द में ए डब्ल्यू आए तो वहाँ पर ए डब्ल्यू का उच्चारण अ होता है, जैसे law, L A W, law, law में ए डब्ल्यू है और इसका उच्चारण अ हो रहा है, लॉ। उसी तरीके से सॉ, एस ए डब्ल्यू, सॉ, सॉ में भी ए डब्ल्यू है और इसका उच्चारण अ है, सॉ। या जैसे draw, D R A W, draw. या claw, C L A W, claw. देखते हैं ए वाई का उच्चारण नियम। तो जब किसी शब्द में ए वाई आए तो वहाँ पर ए वाई का उच्चारण ए होता है, जैसे may, M A Y, may, may में क्या है, ए वाई है और इसका उच्चारण क्या है, ए है, मे। उसी तरीके से ray, R A Y, ray, ray में भी ए वाई है और इसका उच्चारण ए है, रे। या day, D A Y, day, day में भी ए है और इसका उच्चारण ए हो रहा है, day. Tray, T R A Y, tray. जब किसी शब्द में ई ए दिया हो तो वहाँ पर ई ए का उच्चारण ई किया जाता है, जैसे peak, P E A K, peak, peak में ई ए है और इसका उच्चारण ई होगा, पीक। उसी तरीके से reach, R E A C H, reach, तो यहाँ पर भी ई ए है और इसका उच्चारण क्या होगा, ई होगा, बड़ी ई होगा, तो रीच, ये जो बड़ी की मात्रा है ये ई ए के लिए है। उसी तरीके से T, T E A T, T में भी ई ए है और इसका उच्चारण ई हो रहा है, T. Team, T E A M, team.
जब किसी शब्द में ई ए के बाद आर दिया हो तो वहाँ पर ई ए का उच्चारण ई अ होता है, जैसे clear, C L E A R, clear. तो क्लियर में ई ए के बाद आर आ रहा है तो यहाँ पर ई ए का उच्चारण क्या होगा? ई अ होगा, यानी छोटी ई और अ। Clear, C L E A R, clear. तो यहाँ पर ये जो ई ए का उच्चारण है वो ई अ है, क्लियर। उसी तरीके से fear, F E A R, fear. Fear में भी ई ए है और उसके बाद आर है, तो यहाँ पर भी ई ए का उच्चारण ई अ होगा, फियर। उसी तरीके से appear, A double P E A R, appear में भी ई ए है और उसके बाद आर आ रहा है, तो यहाँ पर भी ई ए का उच्चारण ई अ होगा, अपीयर। जैसे ear, Y E A R, ear. जब किसी शब्द में डबल ई दिया हो तो वहाँ पर डबल ई का उच्चारण बड़ी ई होता है, जैसे green, G R double E N, green. तो यहाँ पर डबल ई है और इसका उच्चारण क्या है? ई है, ग्रीन। ये जो बड़ी ई की मात्रा है ये डबल ई के लिए है। उसी तरीके से need, N double E D, need. Need में भी डबल ई है और इसका उच्चारण ई है, नीड। या जैसे bee, B double E, bee. या freeze, F R double E Z E, freeze. इसमें डबल ई है और इसका उच्चारण है ई, freeze. Week, W double E K, week. Clear है? जब किसी शब्द में ई डब्ल्यू दिया हो तो वहाँ पर ई डब्ल्यू का उच्चारण यू होता है, जैसे few, F E W, few. Few में ई डब्ल्यू है और उसका उच्चारण क्या है? यू है, फ्यू। उसी तरीके से flew, F L E W, flew. Flew में भी ई डब्ल्यू है और इसका उच्चारण क्या है? यू है, फ्लू। या जैसे new, N E W, new. New में भी ई डब्ल्यू है और उसका उच्चारण क्या है? यू है, new. Stew, S T E W, stew. जब किसी शब्द में C H, S H, L या आर के बाद ई डब्ल्यू आए तो वहाँ पर ई डब्ल्यू का उच्चारण ऊ होता है, जैसे blue, B L E W, blue. तो यहाँ पर एल के बाद ई डब्ल्यू है तो यहाँ पर जो ई डब्ल्यू का उच्चारण है वो ऊ है, ब्लू। उसी तरीके से chew, C H E W, chew. यहाँ पर सी एच है और इसके बाद ई डब्ल्यू है तो इसका उच्चारण क्या है? ऊ है, च्यू। या जैसे cashew, C A S H E W, यहाँ पर भी एस एच के बाद ई डब्ल्यू है और इसका उच्चारण क्या है? ऊ है, कैश्यू। या जैसे screw, S C R E W, screw. तो यहाँ पर भी जो आर है उसके बाद ई डब्ल्यू है और इसका उच्चारण क्या है? ऊ है, स्क्रू।
अगला रूल ये कहता है कि जब किसी शब्द के अंत में ई वाई आए तो वहाँ पर ई वाई का उच्चारण बड़ी ई होता है। जैसे hockey, H O C K E Y, hockey. Hockey में ई वाई आ रहा है एंड में और इसका उच्चारण क्या है? बड़ी ई की मात्रा के रूप में है, हॉकी। उसी तरीके से monkey, M O N K E Y, monkey. Monkey में भी ई वाई है आखिर में और इसका उच्चारण बड़ी ई की मात्रा के रूप में है, मंकी। या जैसे turkey, T U R K E Y, turkey, इसमें भी ई वाई है और इसका उच्चारण बड़ी ई के रूप में है, turkey. Trolley, T R O double L E Y, trolley. जब किसी शब्द में वी या टी एच के बाद ई वाई आए तो वहाँ पर ई वाई का उच्चारण ए होता है। जैसे survey, S U R V E Y, survey. Survey में अ, हमारा वी के बाद क्या आ रहा है? ई वाई आ रहा है, तो यहाँ पर ई वाई का उच्चारण ए होगा, सर्वे हो रहा है ना। उसी तरीके से they, T H E Y, they, they में टी एच के बाद ई वाई है और इसका उच्चारण क्या है? ए है, दे। उसी तरीके से convey, C O N V E Y, convey. Convey, convey में भी वी के बाद ई वाई है और यहाँ पर ई वाई का उच्चारण ए है, कन्वे। क्लियर है? जब किसी शब्द में ई आई आए तो वहाँ ई आई का उच्चारण बड़ी ई होता है। जैसे conceive, C O N C E I V E, इसमें ई आई आ रहा है ना, तो यहाँ पर जो ई आई का उच्चारण है वो बड़ी ई की मात्रा के रूप में होगा, कंसीव। जो बड़ी ई की मात्रा है ना वो ई आई के लिए है। उसी तरीके से receive, R E C E I V E, receive. Receive में भी ई आई है और इसका उच्चारण बड़ी ई है, रिसीव। या जैसे protein, P R O T E I N, protein. Protein में भी ई आई है और इसका उच्चारण क्या है? बड़ी ई है, प्रोटीन। या जैसे ceiling, C E I L I N G, ceiling. Ceiling में भी ई आई है और इसका उच्चारण बड़ी ई है, सीलिंग। जब किसी शब्द के बीच में ओ ए दिया हो तो वहाँ पर ओ ए का उच्चारण ओ होता है। जैसे goal, G O A L, goal. Goal में ओ ए आ रहा है बीच में और इसका उच्चारण क्या है? ओ है, गोल। या जैसे coat, C O A T, coat. Coat में ओ ए है और इसका उच्चारण क्या है? ओ है, कोट। उसी तरीके से toast, T O A S T, toast. Toast में भी ओ ए आ रहा है और इसका उच्चारण क्या है? ओ है, टोस्ट। ये जो ओ की मात्रा है ना ये ओ ए के लिए है। उसी तरीके से roast, R O A S T, roast.
जब किसी शब्द के बीच में आई ई आए तो वहाँ पर आई ई का उच्चारण बड़ी ई होता है। जैसे relief, R E L I E F, relief. Relief में आई ई है और यहाँ पर आई ई का उच्चारण बड़ी ई है, रिलीफ। ये जो ल पे जो बड़ी की मात्रा है ये आई ई के लिए है। उसी तरीके से brief, B R I E F, brief. Brief में भी आई ई है और इसका उच्चारण क्या है? बड़ी ई है, ब्रीफ। या जैसे thief, T H I E F, thief. Thief में भी आई ई है और इसका उच्चारण क्या है? बड़ी ई है, थीफ। या जैसे field, F I E L D, field. Field में भी आई ई है और इसका उच्चारण बड़ी ई की मात्रा के रूप में है, फील्ड। जब सिंगल सिलेबल के अंत
में आई ई दिया हो,
सिलेबल यानी एक शब्द का उतना भाग जितना कि एक बार में बोला जाए, तो वहाँ पर आई ई का उच्चारण आ ई होगा। जैसे लाई, एल आई ई, लाई। तो यहाँ पर आ, क्या अंत में क्या दिया गया है? आई ई है। तो यहाँ पर जो आई ई का उच्चारण है वो आ ई होगा, तो ये बन जाएगा लाई, लाई। तो यहाँ पर आई ई का उच्चारण आ ई हो रहा है। उसी तरीके से die, D I E, die. यहाँ पर भी आई ई आ रहा है आखिर में और इसका उच्चारण आ, क्या होगा? आ ई होगा, डाई। उसी तरीके से tie, T I E, tie. Tie में भी आई ई है आखिर में, इसका उच्चारण है आ ई। जैसे pie, P I E, pie. जब दो सिलेबल शब्दों के अंत में आई ई दिया हो तो वहाँ पर आई ई का उच्चारण बड़ी ई होता है। जैसे movie, M O V I E. तो यहाँ पर ये दो सिलेबल शब्दों के बीच में के अंत में क्या आ रहा है? आई ई आ रहा है, आ रहा है ना? तो यहाँ पर आई ई का उच्चारण बड़ी ई है, मूवी। वो पे जो बड़ी ई की मात्रा है वो आ, किसके लिए है? आई ई के लिए है। उसी तरीके से cookie, C double O K I E, cookie. तो यहाँ पर भी आखिर में आई ई है और इसका इसका उच्चारण बड़ी ई है, कुकी। या जैसे talkie, T A L K I E, talkie. जब किसी शब्द के आखिर में ओ ई आए तो वहाँ पर ओ ई का उच्चारण ओ होता है। जैसे टो, टी ओ ई, तो इसमें आखिर में ओ ई है और इसका उच्चारण क्या है? टो, ओ। ये जो ओ की मात्रा है ये ओ ई के लिए है, टो। उसी तरीके से वो, वी ओ ई, इसमें भी आखिर में ओ ई है और इसका उच्चारण क्या है? वो है।
फो, एफ ओ ई, फो। जब किसी शब्द के बीच में ओ आई आए तो वहाँ पर ओ आई का उच्चारण औ ई होता है। जैसे boil, B O I L, boil. Boil में ओ आई आ रहा है बीच में और इसका उच्चारण क्या हो रहा है? बॉयल। ये जो औ ई है ये ओ आई के लिए है। उसी तरीके से join, J O I N, join, तो इसमें भी ओ आई है और इसका उच्चारण क्या है? जॉइन। या जैसे point, P O I N T, point. जब किसी शब्द में दो बार ओ आए तो वहाँ पर डबल ओ का उच्चारण ऊ होता है। जैसे spoon, S P double O N, spoon. Spoon में दो ओ आ रहे हैं, आ रहे हैं ना, और इसका उच्चारण क्या होगा? स्पून। ये जो प पे ऊ की मात्रा है ये डबल ओ के लिए है। उसी तरीके से fool, F double O L, fool, तो यहाँ पर भी दो ओ हैं और इसका उच्चारण है फूल। या जैसे cool, C double O L, cool. जब किसी शब्द में डबल ओ के बाद के आए तो वहाँ पर डबल ओ का उच्चारण ऊ होता है, यानी कि छोटा ऊ होता है। जैसे look, L double O K, look. Look में डबल ओ है, उसके बाद के आ रहा है, तो यहाँ पर डबल ओ का उच्चारण छोटा ऊ होगा, लुक। उसी तरीके से book, B double O K, book. Book में भी डबल ओ है, उसके बाद के आ रहा है, तो यहाँ पर भी डबल ओ का उच्चारण छोटा ऊ होगा, बुक। या जैसे took, T double O K, took. जब किसी शब्द में डबल ओ के बाद आर आए तो वहाँ पर डबल ओ का उच्चारण ऊ अ होता है, यानी कि छोटा ऊ और अ होता है। जैसे poor, P double O R, poor. Poor में डबल ओ है, उसके बाद आर है, तो यहाँ पर डबल ओ का उच्चारण क्या है? ऊ अ है, पुअर। ठीक है, उसी तरीके से moor, M double O R, moor. यहाँ पर भी डबल ओ है, फिर आर है, तो यहाँ पर भी डबल ओ का उच्चारण है ऊ अ, मूअर। या जैसे boor, B double O R, boor. जब किसी शब्द के बीच में ओ यू आए तो वहाँ पर ओ यू का उच्चारण आ उ होता है। जैसे loud, L O U D, loud. Loud में ओ यू है और उसका उच्चारण क्या है? आ उ, लाउड। उसी तरीके से house, H O U S E, house. यहाँ पर भी ओ यू है, उसका उच्चारण क्या है? आ उ है, हाउस। या जैसे about, A B O U T, about.
जब किसी शब्द में ओ यू के बाद एल दिया हो तो वहाँ पर ओ यू का उच्चारण ओ होता है। जैसे soul, S O U L soul, तो यहाँ पर ओ यू के बाद एल आ रहा है और इसलिए यहाँ पर ओ यू का उच्चारण क्या होगा? ओ होगा, सोल। या जैसे shoulder, S H O U L D E R shoulder, shoulder में भी ओ यू है उसके बाद एल है, तो यहाँ पर भी ओ यू का उच्चारण ओ होगा, शोल्डर। या जैसे moulder, M O U L D E R moulder, moulder में भी ओ यू है और उसके बाद एल है, इसलिए इसका उच्चारण भी ओ है, मोल्डर। जब किसी सिलेबल के आखिर में ओ यू के बाद आर या एस दिया हो तो वहाँ पर ओ यू का उच्चारण अ होता है। जैसे famous, F A M O U S famous, famous में ओ यू के बाद क्या है? एस है, तो यहाँ पर ओ यू का उच्चारण अ होगा, फेमस। ठीक है, उसी तरीके से behaviour, B E H E V I O U R behaviour, behaviour में भी ओ यू के बाद क्या है? आर है, तो यहाँ पर ओ यू का उच्चारण क्या होगा? अ होगा, बिहेवियर। उसी तरीके से marvellous, M A R V E double L O U S marvellous, तो यहाँ पर भी जो ओ यू के बाद एस है इसलिए इसका उच्चारण अ है, मार्वलस। जब किसी शब्द के आखिर में ओ डब्लू दिया हो तो वहाँ पर ओ डब्लू का उच्चारण ओ होता है। जैसे fellow, F E double L O W fellow, fellow में ओ डब्लू है उसका उच्चारण क्या है? ओ है, फेलो। या जैसे glow, G L O W glow, यहाँ पर भी ओ डब्लू है आखिर में और इसका उच्चारण क्या है? ओ है, glow. Follow, F O double L O W follow. Arrow, A double R O W arrow. जब किसी शब्द में ओ डब्लू के बाद एन या एल दिया हो तो वहाँ पर ओ डब्लू का उच्चारण आ उ होता है। जैसे brown, B R O W N brown, brown में ओ डब्लू के बाद क्या आ रहा है? एन आ रहा है, तो यहाँ पर जो ओ डब्लू का उच्चारण आ उ है, ब्राउन। जैसे crown, C R O W N crown, O W के बाद क्या है? एन है, इसलिए ओ डब्लू का उच्चारण आ उ है, क्राउन। या जैसे frown, F R O W N frown, frown में भी ओ डब्लू के बाद एन है इसलिए उसका उच्चारण आ उ है, frown. Down, D O W N down. जब किसी शब्द के आखिर में ओ वाई आए तो वहाँ पर ओ वाई का उच्चारण औ ई या औ य होता है। जैसे Toy, T O Y, toy. तो यहाँ पर आखिर में ओ वाई है, इसका उच्चारण क्या है? टॉय। उसी तरीके से Roy, R O Y, Roy. तो यहाँ पर भी आखिर में ओ वाई है, उसका उच्चारण क्या है? Roy. Employ, E M P L O Y, employ. U E का उच्चारण ऊ भी होता है और यू भी होता है, जैसे dew, D U E, dew. तो यहाँ पर यू ई है, उसका उच्चारण क्या है? ड्यू। उसी तरीके से blue, B L U E, blue, उसमें भी यू ही है, उसका उच्चारण क्या है? ब्लू। उसी तरीके से value, V A L U E, value. Clue, C L U E, clue. U I का उच्चारण आ ई भी होता है और ई भी होता है, जैसे guide, G U I D E, guide. यहाँ पर जो यू आई का उच्चारण है वो आ ई है, guide.
Quite, Q U I T E, quite.
यहाँ पर यू आई का उच्चारण आ ई है, क्वाइट। अब देखते हैं कि यू आई का उच्चारण छोटी ई कहाँ पर होता है, जैसे biscuit, B I S C U I T, biscuit. Biscuit में यू आई है और इसका उच्चारण क्या है? छोटी ई है, बिस्किट। ये जो क पे छोटी ई की मात्रा है ये यू आई के लिए है। उसी तरीके से guitar, G U I T A R, guitar. तो इसमें भी यू आई है, उसका उच्चारण क्या है? छोटी ई है, गिटार। यू आई का उच्चारण ऊ ई भी होता है और ऊ भी होता है। तो पहले देखते हैं कहाँ पर इसका उच्चारण ऊ ई होता है, जैसे ruin, R U I N, ruin. तो यहाँ पर यू आई है, उसका उच्चारण क्या है? ऊ ई, रुइन। उसी तरीके से fluid, F L U I T, fluid. यहाँ पर भी यू आई है, उसका उच्चारण है ऊ ई, फ्लूइड। ये जो बड़ा ऊ और ये छोटी ई है ये यू आई के लिए है। देखते हैं यू आई का उच्चारण बड़ा ऊ कहाँ पर होगा। Juice, J U I C E, juice. ये जो बड़े ऊ की मात्रा है ये यू आई के लिए है। उसी तरीके से fruit, F R U I T, fruit. तो यहाँ पर पूरी होती है हमारी आज की क्लास। आई होप कि आपको इतना समझ में आया होगा। तो आप इन शब्दों की बार बार प्रैक्टिस कीजिए, जितना ज़्यादा से ज़्यादा आप प्रैक्टिस करेंगे उतना अच्छे से आप अंग्रेज़ी बोल पाएंगे। वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर कर देना। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हो तो सब्सक्राइब भी कर लेना।